यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में इन दिनों ट्रैफिक की समस्या से राहगीर और शहरवासी बेहद परेशान हैं। शहर के पुराने पुल से लेकर मार्केट लाइन और कच्ची चौक सहित घंटी बाबा मंदिर और पुराने पोस्ट ऑफिस रोड पर आए दिन ट्रैफिक जैम की स्थिति बनी रहती है। नतीजतन हर तरफ शोरगुल और वाहनों की भरमार नजर आने लगी है। हालांकि इन दिनों मानसून के मद्देनजर खेतों के कामों की तैयारी शुरू हो चुकी है, जिस वजह से तहसील का किसान वर्ग बुआई सहित विभिन्न कामों में जुट गया है, जिसके चलते बीज, खाद और खेत के काम के लिए उपयुक्त सामग्री की खरीदी जोरों पर है। बावजूद इसके शहर के विभिन्न सड़कों पर दुकानों के सामने खड़े वाहन, ऑटो और एपे रिक्शा से रास्ते मानो कौंध हो गए हैं। तहसील के अन्य गांवों से रोजाना शहर में बड़ी संख्या में आने वाले एपे रिक्शा भी ट्रैफिक की समस्या को और ज्यादा उलझा रहे हैं। शहर के आर्नी नाका पुराने पुल से घंटी बाबा मंदिर की ओर जाने वाले रास्ते पर मनमानी से और बेतरतीब तरीके से एपे रिक्शा खड़े किए जाते हैं, जिन पर लगाम लगाने की सख्त जरूरत है। वहीं दुकानों के सामने अतिक्रमण बढ़ने से ट्रैफिक की समस्या समाप्त नहीं हो रही है। ऐसा ही नहीं, दिग्रस पुलिस का यातायात विभाग इस ओर लापरवाही बरत रहा है। समस्या यह है कि इक्का दुक्का जगह पर तैनात ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक को नियंत्रित करने में कम पड़ रही है। बहरहाल शहर की सड़कों पर रोजाना ट्रैफिक गहराने से राहगीरों सहित हर खास और आम इंसान परेशान है। शहर ट्रैफिक विभाग जल्द से जल्द इस समस्या का हल ढूंढकर जनता को निजात दिलाए, ऐसी मांग अब उठने लगी है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।